एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करना, मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे एक चर यानी वेरिएबल का मान देने पर बीजीय व्यंजकों यानी Algebraic expression को हल करने से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएं। कुछ उदाहरणों से हमने इस विषय को अच्छे से जाना। बीजीय व्यंजकों से जुड़ी बहुत सी ऐसी मिथ्या धारणाएं हैं जिनकी वजह से हम सब आसान से प्रश्न हल करने में भी गलतियां कर देते हैं। पहली मिथ्या धारणा है घातांकों पर ध्यान नहीं देना। अक्सर बच्चे x की घात दो को x2 समझ लेते हैं और सही क्रम में हल भी नहीं करते, जिससे उनका उत्तर गलत हो जाता है। आइए उन पर नजर डालें। यदि a बराबर चार हो तो दो a की घात दो जमा तीन a का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बच्चे अक्सर a की घात दो को a2 समझ लेते हैं और कुछ इस प्रकार हल करते हैं। दो ए दो जमा तीन ए बराबर चार ए जमा तीन ए बराबर सात ए बराबर सात गुना चार बराबर अट्ठाईस। हमारा उत्तर है अट्ठाईस, जो कि गलत है। आइए अब देखते हैं कि इसका सही हल क्या होगा। दो ए की घात दो जमा तीन ए, जिसका अर्थ है बराबर दो गुना ए की घात दो जमा तीन ए। अब हम ए की जगह चार लिखेंगे। दो गुना चार की घात दो जमा तीन गुना चार। यहाँ पर सही क्रम से हल करने के लिए पहले दो का गुना चार की घात दो से व तीन का गुना चार से करेंगे और फिर दोनों का योग करेंगे। अतः बराबर दो गुना चार की घात दो जमा तीन गुना चार बराबर दो गुना चार गुना चार जमा तीन गुना चार बराबर बत्तीस जमा बारह। अब बत्तीस व बारह का योग करेंगे जिससे हमें प्राप्त होगा बराबर चवालीस। चवालीस सही उत्तर है। मिथ्या धारणा दो। अक्सर बच्चे चर का मान रखते हुए उसका चिन्ह लगाना भूल जाते हैं, जिससे उनका उत्तर गलत हो जाता है। यदि s बराबर घटा दो है तो दिए गए व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए।
S की घात तीन जमा तीन एस जमा बारह। यहाँ बच्चे कुछ इस प्रकार हल करते हैं, बराबर दो की घात तीन जमा तीन गुना दो जमा बारह बराबर आठ जमा छह जमा बारह बराबर चौदह जमा बारह बराबर छब्बीस, जिससे हमारा उत्तर छब्बीस आएगा, जो कि एक गलत समझ है। आइए अब देखते हैं कि इसका सही हल क्या होगा। S बराबर घटा दो रखने पर हमें प्राप्त होगा घटा दो की घात तीन जमा तीन गुना घटा दो जमा बारह। यहाँ घटा दो की घात तीन बराबर घटा दो गुना घटा दो गुना घटा दो बराबर घटा आठ होगा और तीन गुना घटा दो बराबर घटा छह होगा। अब हमें प्राप्त होगा बराबर घटा आठ जमा घटा छह जमा बारह बराबर घटा चौदह जमा बारह बराबर घटा दो। अतः घटा दो इसका सही उत्तर है। आज हमने देखी एक चर का मान देने पर बीजीय व्यंजकों को हल करने से जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएं। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएं दूर हुई होंगी और इस विषय की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।